सूक्त इकहत्तर। देवता अग्नि। नमस्कार। अगर आप किसी कारणवश मुझे सब्सक्राइब नहीं कर सकते तो लाइक अवश्य कीजिएगा। सूक्त इकहत्तर। देवता अग्नि। कामना करने वाली एवं एक साथ निवास करने वाली अंगुलियाँ हव्य की अभिलाषा करने वाले अग्नि को हव्य देकर उसी प्रकार प्रसन्न करती हैं, जिस प्रकार विवाहिता नारी अपने पति को प्रसन्न करती है। पहले कृष्णवर्ण धारण करने वाली उषा की सेवा जिस प्रकार सूर्य किरणें करती हैं, उसी प्रकार उंगलियाँ पूजनीय अग्नि की अंजलि बंधन से सेवा करती हैं। हमारे पितृ अंगिराओं ने मंत्र द्वारा अग्नि की स्तुति करके उस स्तुति शब्द द्वारा ही बलवान एवं दृढ़ पणी असुर को समाप्त किया था एवं हमारे लिए महान द्युलोक का मार्ग बनाया था। इसके पश्चात उन्होंने सुखपूर्वक प्राप्य दिवस, संसार प्रकाशक सूर्य एवं पणियों द्वारा चुराई हुई गायों को जाना था। जिस प्रकार लोग धन धारण करते हैं, उसी प्रकार अंगिरावंशी ऋषियों ने यज्ञ की अग्नि को धारण किया था। जो यजमान धन के स्वामी हैं, जो अन्य विषयों की तृष्णा से रहित होकर अग्नि को धारण करते हुए यज्ञ कर्म में संलग्न रहते हैं, वे हविरूप अन्न के द्वारा देवों और मानवों की वृद्धि करते हुए अग्नि के सम्मुख जाते हैं। व्यान रूपी वायु अग्नि को जब जब मथते हैं, तब तब वह शुभ्रवर्ण अग्नि समस्त यज्ञ गृह में उत्पन्न होते हैं। जिस प्रकार मित्रता का आचरण करता हुआ राजा बलि राजा के समीप अपना दूत भेजता है, उसी प्रकार भृगु ऋषि ने अग्नि को दूत के काम में लगाया है। हे अग्नि, जब यजमान महान एवं पालनकर्ता देवगण के लिए धरती का सारभूत रस देता है, तब स्पर्श करने में कुशल राक्षस आदि तुम्हें हव्यवाहक जानकर पलायन कर जाते हैं। बाण फेंकने में कुशल अग्नि अपने शत्रुनाशक धनुष से उन भागते हुए राक्षसों आदि पर प्रकाशयुक्त बाण फेंकते हैं एवं अपनी पुत्री उषा में दीप्तिमान अग्निदेव अपना तेज स्थापित करते हैं।
हे द्विभार्य अग्निदेव, जो यजमान तुम्हें अपने यज्ञ गृह में शास्त्रीय मर्यादा के अनुसार काष्ठों से चारों ओर प्रज्वलित करता है एवं कामना करने वाले तुम्हारे लिए प्रतिदिन नमस्कार करता है, तुम उसके अन्न की वृद्धि करते हो। जो व्यक्ति रथ सहित युद्धाभिलाषी पुरुष को रण में प्रेरित करता है, वह पुरुष धन प्राप्त करता है। जिस प्रकार विशाल सात सरिताएँ सागर के पास पहुँचती हैं, उसी प्रकार समस्त हव्य अन्न अग्नि को प्राप्त होते हैं। हमारे पास इतना कम अन्न है कि हमारी जाति वाले उसका भाग नहीं पाते। इसलिए तुम देवों में मननीय धन को जानकर हमें प्राप्त कराओ। अग्नि का शुद्ध एवं दीप्त तेज अन्न के लिए जठराग्नि के रूप में यजमान को व्याप्त कर ले। उसी तेज द्वारा परिपक्व वीर्य गर्भस्थान में पहुंचकर पुत्र उत्पन्न करे तथा उसे शुभ कर्म में प्रेरित करे। आकाश मार्ग में मन के समान शीघ्र जाने वाले एकाकी सूर्य अनेक स्थानों में रखे हुए धन को प्राप्त करते हैं। प्रकाशमान एवं सुंदर बाहुयुक्त मित्र और वरुण प्रसन्नताकारक तथा अमृततुल्य दूध की रक्षा करते हुए हमारी गायों में स्थित रहें। हे अग्नि, हमारे पति तुम्हारी जो परंपरागत मित्रता है उसे नष्ट मत करो, क्योंकि तुम भूत, भविष्य एवं वर्तमान सबके ज्ञाता हो। जिस प्रकार आकाश को सूर्य की किरणें ढक लेती हैं, उसी प्रकार हमारा विनाश करने वाले बुढ़ापे को हमसे दूर रखने का प्रयत्न करो। सूक्त बहत्तर। देवता अग्नि। मनुष्यों के लिए हितकारक धन हाथ में धारण करते हुए नित्य एवं ज्ञान संपन्न अग्नि ब्रह्म संबंधी मंत्रों को स्वीकार करते हैं। स्तुतिकर्ताओं को अमृत प्रदान करते हुए अग्नि उत्कृष्ट धन के स्वामी होते हैं। मरण रहित समस्त देवगण एवं मोहहीन मरुदगण चाहने पर भी हमारे प्रिय एवं सपोर वर्तमान अग्नि को प्राप्त नहीं कर सके। अग्नि के बिना वे दुखी हो गए एवं पैदल चलते हुए थक कर प्रकाश को देखते हुए अग्नि के स्थान में उपस्थित हुए।
हे शुद्ध अग्नि, दीप्ति संपन्न मरुतों ने तीन वर्ष तक घृत से तुम्हारी पूजा की। तब तुम प्रकट हुए। तभी तुम्हारी अनुकंपा से उन्होंने यज्ञ में प्रयोग करने योग्य नाम एवं शरीर प्राप्त किए। यज्ञ पात्र देवों ने विस्तृत आकाश एवं धरती के बीच रहकर अग्नि की योग्य स्तुतियाँ की थी। मरुदगणों ने इंद्र के साथ जाना कि अग्नि उत्तम स्थान में छिपे हैं। इसके पश्चात उन्हें प्राप्त किया। हे अग्नि, देवगण तुम्हें भली प्रकार जानकर बैठ गए एवं अपनी स्त्रियों के साथ तुम्हारी पूजा करने लगे। तुम उनके सामने घुटनों के सहारे बैठे थे। देवता तुम्हारे सखा एवं तुम्हारे द्वारा रक्षित थे। उन्होंने अपने मित्र अग्नि को देखा तो अपने शरीरों को सुखाते हुए यज्ञ करने लगे। हे अग्नि, यजमानों ने तुम्हारे भीतर छिपे हुए इक्कीस तत्वों को जाना, जानकर वे उन्हीं से तुम्हारी रक्षा करते हैं। तुम यजमानों के प्रति उतना प्रेम रखते हो, उनके पशुओं एवं स्थावर जगम धन की रक्षा करो। हे अग्नि, समस्त ज्ञातव्य बातों को जानते हुए तुम यजमान रूपी प्रजाओं के जीवन के लिए भूख रूपी रोग को दूर करो। धरती और आकाश के मध्य देवों के जाने के मार्ग को जानते हुए तुम आलस्य छोड़कर देवों के दूत रूप में हवि वहन करो। हे अग्नि, तुमने शोभन कर्म युक्त सात महान नदियों को आकाश से निकालकर धरती पर बहाया है। यज्ञ को जानने वाले अंगिरा गोत्रीय ऋषि ने बल नामक असुर द्वारा चुराई गई गायों का मार्ग तुमसे जाना था। तुम्हारी ही कृपा से शर्मा ने अंगिराओं से गौ दुग्ध पाया था। उसी दुग्ध से मानवों की रक्षा होती है। आदित्यों ने अमरण भाव की सिद्धि के लिए उपाय करते हुए पतन रहित होने के लिए कर्म किए एवं उन महानुभावों के सहित उनकी आदिना माता पृथ्वी ने समस्त जगत को धारण करने के लिए विशेष महत्व प्राप्त किया था। हे अग्निदेव, यह सब इसी कारण हो सका कि तुमने उस यज्ञ का हवि भक्षण किया था। यजमानों ने उस अग्नि में शोभन यज्ञ संपत्ति स्थापित की एवं यज्ञ का चक्षुरूप घृत डाला। इससे मरण रहित देव यज्ञ का समय जानकर आए। हे अग्नि, तुम्हारी प्रकाशयुक्त ज्वालाएँ सरिताओं के समान समस्त दिशाओं में फैल गई एवं आए हुए देवों ने उन्हें जाना।
सूक्त तिहत्तर। देवता अग्नि। अग्नि पैतृक धन के समान अन्नदान करते हैं। वे धर्मशास्त्र के विद्वान व्यक्ति के समान सरल नेता हैं। वे सुखासन से बैठे हुए अतिथि के समान तर्पणीय एवं होमकर्ता के समान यजमान के घर की उन्नति करते हैं। जो अग्नि प्रकाशयुक्त सूर्य के समान यथार्थदर्शी होकर अपने कर्मों से लोगों को सब दुखों से बचाते हैं। यजमानों से प्रकाशित होकर रूप के समान परिवर्तनहीन एवं आत्मा के समान सुखदायक हैं। ऐसे अग्नि को सब यजमान धारण करते हैं। जो अग्नि प्रकाशवान सूर्य के समान सारे जगत को धारण करते हैं, अनुकूल मित्रों वाले राजा के समान धरती पर निवास करते हैं एवं जिस अग्नि के सामने संसार इस प्रकार बैठता है जैसे पुत्र पिता के सम्मुख, वे अग्नि अनिंदिता एवं पति द्वारा स्वीकृत नारी के समान शुद्ध कर्म करने वाले हैं। हे अग्नि, यजमान उपद्रव रहित गांवों में बने अपने यज्ञ गृहों में निरंतर काष्ठ जलाकर सामने बैठे तुम्हारी सेवा करते हैं एवं अनेक प्रकार का हव्य अन्न देते हैं। तुम सब अन्न के स्वामी बनकर हमें देने के लिए धन धारण करो। हे अग्नि, हवि रूप धन से युक्त यजमान अन्न प्राप्त करें एवं तुम्हारी स्तुति करने वाले तथा हवि देने वाले विद्वान संपूर्ण जीवन प्राप्त करें। हम संग्राम में शत्रु के अन्न पर अधिकार करने के पश्चात यश के लिए देवों को हवि का भाग दें। अग्नि की बार बार अभिलाषा करती हुई नित्य दुग्धशालिनी एवं तेजस्विनी गायें यज्ञ देश में प्राप्त अग्नि को दूध पिलाती हैं। बहती हुई सरिताएँ अग्नि से अनुग्रह की याचना करती हैं। पर्वत के समीप से दूर देश को बहती हैं। हे द्योतमान अग्नि, यज्ञ के स्वामी देवों ने तुम्हारे अनुग्रह की याचना करते हुए तुम में हवि स्थापित किया। इसके पश्चात इस अनुष्ठान के निमित्त उषा और रात्रि को भिन्न भिन्न रूप वाला बनाया, अर्थात निशा को काला और उषा को अरुण दिया। हे अग्नि, तुम जिन लोगों को धन प्राप्त करने के लिए यज्ञ कर्म के प्रति प्रेरित करते हो, वे और हम यज्ञ प्राप्त करें। तुमने आकाश, धरती और अंतरिक्ष को अपने तेज से भर दिया है तथा तुम छाया के समान सारे संसार की रक्षा करते हो।
हे अग्नि, तुम्हारे द्वारा रक्षित होकर हम अपने अश्वों से शत्रु के अश्वों का, अपने भट्टों द्वारा शत्रु के भट्टों का एवं अपने पुत्रों की सहायता से शत्रु के पुत्रों का वध करेंगे। परंपरा से प्राप्त धन के स्वामी एवं विद्वान हमारे पुत्र सौ वर्ष जीवित रहकर सुख भोगे। हे अग्नि, हमारे समस्त स्तोत्र तुम्हारे मन और अंतःकरण को प्रिय हों। हम देवों के भोग करने योग्य धन तुम में स्थापित करके तुम्हारे उस धन की रक्षा करना चाहते हैं, जो हमारी दरिद्रता मिटा सके। सूक्त चौहत्तर, देवता अग्नि। दूर रहकर भी हमारी स्तुतियाँ सुनने वाले एवं यज्ञ में शीघ्रता से उपस्थित होने वाले अग्नि की हम स्तुति करते हैं। शत्रु भाव से पूर्ण एवं हत्या करने में प्रवृत्त प्रजाओं के मध्य स्थित हवि देने वाले यजमान के धन के रक्षक अग्नि की हम स्तुति करते हैं। शत्रुनाशक एवं संग्राम में शत्रु के धन पर अधिकार करने वाले अग्नि के उत्पन्न होते ही सब लोग उनकी स्तुति करें। हे अग्नि, जिस यजमान के यज्ञ गृह में तुम देवदूत बनकर आते हो एवं उन देवों के भोग के लिए हवि ग्रहण करके यज्ञ की शोभा बढ़ाते हो। हे बलपुत्र अग्नि, उसी यजमान को सब लोग शोभन हवि संपन्न, सुंदर देवों वाला एवं उत्तम यज्ञ युक्त कहते हैं। हे शोभन एवं आह्लादक अग्नि, हमारी स्तुति स्वीकार करने के लिए इस यज्ञ में देवों को हमारे समीप ले आओ एवं उनके भक्षण के लिए हव्य प्रदान करो। हे अग्नि, जब तुम देवों के दूत बनकर जाते हो तो शीघ्र चलने के कारण तुम्हारे रथ का शब्द नहीं सुनाई देता। हे अग्नि, निकृष्ट पुरुष भी तुम्हें हव्यदान करके तुम्हारे द्वारा रक्षित अन्न का स्वामी एवं ऐश्वर्यशाली बन जाता है। हे प्रकाशमान अग्नि, देवों को हव्य देने वाले यजमान को प्रौढ़, दीप्त एवं शक्ति संपन्न धन दो। सूक्त पचहत्तर। देवता अग्नि।
हे अग्निदेव, अपने मुख में हव्य ग्रहण करते हुए देवों को भली प्रकार प्रसन्न करो एवं हमारी विस्तीर्ण स्तुतियाँ स्वीकार करो। हे अंगिरा गोत्रीय ऋषियों एवं मेधावियों में श्रेष्ठ अग्नि, हम तुम्हारे ग्रहण करने योग्य एवं प्रसन्नतादायक स्तोत्र का उच्चारण करते हैं। हे अग्नि, मनुष्यों के बीच में तुम्हारा बंधु कौन है? कौन तुम्हारा यज्ञ करने में समर्थ है? अर्थात क्यों नहीं? तुम कौन हो और कहाँ रहते हो? हे अग्नि, तुम सबके बंधु एवं प्रिय मित्र हो। तुम मित्रों के स्तुति योग्य मित्र हो। हे अग्नि, हमारे निमित्त मित्र, वरुण एवं अन्य देवों को लक्ष्य करके यजन करो। तुम विशाल एवं यथार्थ फल वाले यज्ञ को पूरा करने के लिए अपने यज्ञ गृह में जाओ। सूक्त छिहत्तर। देवता अग्नि। हे अग्नि, हमारे प्रति तुम्हारा मन प्रसन्न होने का क्या उपाय है? तुम्हें सुख देने वाली स्तुति कैसी होगी? तुम्हारी क्षमता के अनुकूल यज्ञ कौन यजमान कर सकता है? हम किस मन से तुम्हें हव्य प्रदान करें? हे अग्नि, इस यज्ञ में आओ और देवों के आवाहन कर्ता बनकर बैठो। राक्षस आदि तुम्हारी हिंसा नहीं कर सकते, इसलिए तुम हमारे अग्रगामी नेता बनो। तुम समस्त आकाश एवं धरती द्वारा रक्षित होकर देवों को परम प्रसन्न करने के लिए हवि द्वारा उनकी पूजा करो। हे अग्नि, समस्त राक्षसों को भली प्रकार नष्ट करके हिंसा से यज्ञ की रक्षा करो। संपूर्ण सोमरसों के पालनकर्ता इंद्र को उसके हरि नामक अश्वों सहित इस यज्ञ में लाओ, क्योंकि हम शोभन फलदाता इंद्र का अतिथि सत्कार करेंगे। मैं मुख द्वारा हव्य ग्रहण करने वाले अग्नि का आवाहन ऐसे स्तोत्रों द्वारा करता हूँ जो संतान आदि फल देने में समर्थ हैं। हे यज्ञ कर्म योग्य अग्नि, तुम अन्य देवों के साथ बैठो एवं होता तथा पोता द्वारा किए जाने वाले कर्म करो। तुम धन के स्वामी एवं सबके जन्मदाता बनकर हमें जगाओ।
हे अग्नि, तुमने क्रांतदर्शी बनकर मेधावी ऋत्विजों के साथ जिस प्रकार मेधावी मनु के यज्ञ में हव्य द्वारा देवों की पूजा की थी, हे यज्ञ संपन्न करता साधु अग्नि, इसी प्रकार तुम इस यज्ञ में देवों की पूजा आनंददायक जुहू नामक श्रुक द्वारा संपन्न करो। सूक्त सतहत्तर। देवता अग्नि। मरण रहित सत्य युक्त देवों का आवाहन करने वाले, यज्ञ पूर्ण कराने वाले एवं मनुष्यों के बीच निवास करके भी देवों को हवियुक्त करने वाले अग्नि के अनुरूप हव्य हम कैसे दे सकेंगे? हम तेजस्वी अग्नि के प्रति देवोचित स्तुति किस प्रकार करेंगे? हे यजमानों, जो अग्नि यज्ञों में अतिशय सुखकारी, यथार्थदर्शी और देवों का आवाहन करने वाले हैं, उन्हें स्तुतियों द्वारा हमारे अभिमुख करो। जिस समय अग्नि यजमान के निमित्त देवों के समीप जाते हैं, उस समय वे देवों को यज्ञ पात्र जानकर मन से उनकी पूजा करते हैं। देवों की अभिलाषा करने वाली प्रजाएँ यज्ञकर्ता, विश्व संहारक, उत्पादनकर्ता, मित्र के समान अप्राप्त धन के प्राप्त करने वाले एवं दर्शनीय अग्नि के समीप जाकर उन्हें यज्ञ का प्रधान देव मानती एवं उनकी स्तुति करती हैं। यज्ञ के नेताओं के मध्य अतिशय नेता एवं शत्रुओं के भक्षण करता अग्नि हमारी स्तुतियाँ एवं हव्य से युक्त यज्ञ की कामना करें। जो धनी और शक्तिशाली यजमान हव्य प्रदान करके अग्नि के माननीय स्तोत्र को करना चाहते हैं, अग्नि भी उनकी स्तुति की कामनाएँ करे। यज्ञ के स्वामी एवं सर्वज्ञाता अग्नि की गौतमादि ऋषियों ने इसी प्रकार स्तुति की थी। अग्नि ने प्रसन्न होकर इन ऋषियों का तेजस्वी सोम पिया था एवं अन्न भक्षण किया था। वे अग्नि हमारे द्वारा दिए हव्य को जानकर पुष्ट होते हैं। सूक्त अठहत्तर। देवता अग्नि। हे जातवेदा एवं सर्वदर्शक अग्नि, गौतम ऋषि ने तुम्हारी स्तुति की थी। हम भी तुम्हारे गुण प्रकाशक मंत्र से बार बार तुम्हारी स्तुति करते हैं। धन की इच्छा वाले गौतम ऋषि जिस अग्नि के स्तोत्र द्वारा सेवा करते हैं, हम भी गुण प्रकाशक स्तोत्र द्वारा उसी अग्नि की बार बार स्तुति करते हैं।
हे अग्नि, हम अंगिरा ऋषि के समान सर्वाधिक अन्न देने वाले तुम्हें बुलाते हैं एवं तुम्हारे गुण प्रकाशक मंत्रों से बार बार स्तुति करते हैं। हे अग्नि, तुम दस्युओं एवं अनार्यों को स्थानोच्युत करो एवं सर्वापेक्षा शत्रुहंता तुम्हारी स्तुति तुम्हारे गुण प्रकाशक मंत्रों से बार बार करते हैं। मैं रहुगण वंशीय गौतम अग्नि के प्रति मधुर वचनों का प्रयोग करता हुआ गुण प्रकाशक स्तोत्र द्वारा उनकी बार बार स्तुति करता हूँ। सूक्त उनासी। देवता अग्नि। हिरण्यकेश विद्युत रूप अग्नि, मेघों को कंपित करने वाले, वायु के समान शीघ्र गतियुक्त एवं शोभन दीप्ति वाले बनकर मेघ से जल बरसाना चाहते हैं। अन्नयुक्त अपने काम में लगी हुई सीधी साधी प्रजाओं के समान उषा यह कार्य नहीं जानती। हे अग्नि, तुम्हारी शोभन पतनशील किरणें मरुतों के समान मिलकर वर्षा के उद्देश्य से मेघों को ताड़ित करती हैं। तभी कृष्णवर्ण एवं वर्षाकारी मेघ गरजता है और सुखकारिणी तथा हंसती हुई सी श्वेत बूंदों के साथ आता है, फिर पानी गिरता है और बादल गरजता है। जब ये अग्नि उदक के रस से संसार को भिगोते हैं एवं स्नान, पान आदि के रूप में जल के उपयोग का सरल उपाय बताते हैं, उस समय अर्यमा, मित्र, वरुण एवं चारों ओर गतिशील मरुदगण मेघ के जलोत्पत्ति स्थान के आच्छादन को नष्ट करते हैं। हे शक्तिपुत्र अग्नि, तुम बहुसंख्यक गायों से युक्त अन्न के स्वामी हो। हे जातवेदा, हमें पर्याप्त अन्न दो। हे दीपनशील, सबको निवास देने वाले क्रांतदर्शी स्तोत्र द्वारा प्रशंसनीय एवं अनेक ज्वालायुक्त अग्नि, तुम इस प्रकार तृप्त बनो जिस प्रकार हमारे पास धनयुक्त अन्न हो सके। हे तेजस्वी अग्नि, दिवस अथवा रात्रि में अपने आप या अपने पुरुषों द्वारा राक्षस आदि को बाधित करो। हे तीक्ष्ण मुख, प्रत्येक राक्षस को जलाओ। हे समस्त यज्ञ कर्मों में वंदनीय अग्नि, हमारे गायत्री छंद वाले सूक्त के संपादन के कारण प्रसन्न होकर हमारी रक्षा करो। हे अग्नि, हमें दारिद्र्य का अविलंब विनाश करने वाला वर्णीय एवं समस्त संग्रामों में शत्रुओं द्वारा दुस्तर धन दो।
हे अग्नि, हमारे जीवन के लिए शोभन ज्ञान युक्त सुख हेतु संपूर्ण आयु पर्यंत देह आदि का पोषक धन प्रदान करो। हे शोभन, धन के अभिलाषी गौतम, विशुद्ध वचनों से तीक्ष्ण ज्वालाओं वाले अग्नि की स्तुति करो। हे अग्नि, हमें दारिद्र्य का अविलंब विनाश करने वाला, वर्णीय एवं समस्त संग्रामों में शत्रुओं द्वारा दुस्तर धन दो। हे अग्नि, हमारे जीवन के लिए शोभन ज्ञानयुक्त सुख हेतु संपूर्ण आयु पर्यंत देह आदि का पोषक धन प्रदान करो। हे शोभन, धन के अभिलाषी गौतम, विशुद्ध वचनों से तीक्ष्ण ज्वालाओं वाले अग्नि की स्तुति करो। हे अग्नि, जो शत्रु हमारे समीप या दूर रहकर हमें हानि पहुंचाता है, उसे नष्ट करके हमारी वृद्धि करो। असंख्य ज्वालाओं वाले एवं सबको विशेष रूप से देखने वाले अग्नि राक्षसों को यज्ञ भूमि से भगाते हैं। वे हमारे द्वारा स्तोत्रों की सहायता से स्तुत होकर देवों को बुलाते एवं उनकी स्तुति करते हैं। सूक्त अस्सी। देवता इंद्र। हे अतिशय शक्तिशाली एवं वज्रधारी इंद्र, जब तुमने प्रसन्नतादायक सोमरस पी लिया तो स्तोता ने तुम्हारी वृद्धि करने वाली स्तुतियाँ की। इसलिए तुमने अपनी शक्ति से धरती पर खड़े होकर अही नामक राक्षस को पीटते हुए अपना अधिकार प्रकट किया था। हे इंद्र, गीले करने वाले मादक शयन पक्षी का रूप धारण करने वाले गायत्री द्वारा लाए गए एवं निचोड़े हुए सोमरस ने तुम्हें प्रसन्न किया था। हे वज्री, तुमने अपना अधिकार प्रकट करते हुए अपनी शक्ति से आकाश में वृत्र राक्षस को मारा था। हे इंद्र, जाओ और शत्रु के सामने पहुंचकर उन्हें हराओ। कोई भी ना तो तुम्हारे वज्र का नियमन कर सकता है और ना तुम्हारी शक्ति को अभिभूत करने में समर्थ है। इसलिए तुम वृत्र राक्षस का वध करके उसके द्वारा रोके हुए जल को प्राप्त करो एवं अपने प्रभुत्व का प्रदर्शन करो। हे इंद्र, तुमने धरती और आकाश के ऊपर वृत्र का वध किया था तथा अपना प्रभुत्व स्पष्ट करते हुए मरुदगणों से युक्त एवं जीवों को तृप्त करने वाला जल बरसाया था। क्रोध में भरे इंद्र वृत्र असुर के सामने जाकर उसे कंपाते हैं।
उसकी उठी हुई ठोडी पर वज्र का प्रहार करते हैं एवं अपने अधिकार का प्रदर्शन करते हुए वर्षा के जल को बहाते हैं। इंद्र शत धाराओं वाले वज्र से वृत्र असुर के उठे हुए कपोल पर आघात करते हैं एवं अपना प्रभुत्व दिखाते हुए प्रसन्न होकर स्तोताओं के प्रति अन्न प्राप्ति के उपाय की इच्छा करते हैं। हे मेघवाहन व वज्रधारी इंद्र, तुम्हारी ही सामर्थ्य शत्रुओं द्वारा अतिरस्कृत है, क्योंकि तुमने अपना प्रभुत्व दिखाते हुए मृग रूपधारी वृत्र का माया द्वारा वध किया था। हे इंद्र, तुम्हारा वज्र नब्बे नदियों के ऊपर व्यवस्थित हुआ था। तुम अपने पर्याप्त वीर्य एवं बलशालिनी भुजाओं से अपना प्रभुत्व प्रदर्शित करो। हजार मनुष्यों के एक साथ इंद्र की पूजा एवं बीस ने स्तुति की थी। सौ ऋषियों ने इंद्र की बार बार स्तुति की थी। इंद्र के निमित्त हव्य अन्न सबसे ऊपर रखा गया था, इसलिए इंद्र ने अपना अधिकार प्रदर्शित किया। इंद्र ने वृत्र राक्षस का बल अपने बल से नष्ट किया एवं अभिभव के साधन आयुधों से वृत्र के आयुध समाप्त किए। इंद्र का बल अति प्रौढ़ है, क्योंकि उन्होंने वृत्र को मारकर उसके द्वारा रोका हुआ जल बहाया एवं प्रभुत्व का प्रदर्शन किया। हे वज्रधारी इंद्र, तुम्हारे क्रोध से ये विशाल धरती आकाश भयभीत होकर कांपते हैं, क्योंकि तुमने मरुतों के साथ मिलकर अपनी शक्ति से वृत्र का वध किया एवं अपना अधिकार प्रदर्शित किया। वृत्र अपने कंपन से इंद्र को नहीं डरा पाया। इंद्र द्वारा छोड़ा हुआ लोह निर्मित एवं हजार धारों वाला वज्र वृत्र को मारने के लिए उसकी ओर गया। इस प्रकार इंद्र ने अपना प्रभुत्व प्रदर्शित किया। हे इंद्र, जब वृत्र ने तुम्हें मारने के लिए अश्नि छोड़ी और तुमने उसे अपने वज्र से नष्ट कर दिया, उस समय तुमने अहि अर्थात वृत्र के नाश के लिए संकल्प किया और तुम्हारा बल आकाश में व्याप्त हो गया। इस प्रकार तुमने अपना प्रभुत्व प्रदर्शित किया।
हे वज्रधारी इंद्र, जब तुम सिंहनाद करते हो तो स्थावर और जगम सभी कांप उठते हैं तथा वज्र निर्माता त्वष्टा भी तुम्हारे कोप से भयभीत हो उठते हैं। इस प्रकार तुम अपना अधिकार दिखाते हो। सर्वत्र व्यापक इंद्र को हम नहीं जान सकते, क्योंकि अत्यंत दूर अवस्थित इंद्र की सामर्थ्य को कौन जान सकता है? देवों ने इंद्र में अपना धन, क्रतु एवं बल स्थापित किया था, इसलिए इंद्र ने अपना प्रभुत्व स्थापित किया। अथर्वा ऋषि समस्त प्रजाओं के पिता तुल्य मनु एवं अथर्वा के पुत्र दध्यंग ऋषि ने जितने भी यज्ञ कर्म किए, उनमें प्रयुक्त हवि रूप अन्न एवं स्तोत्र प्राचीन ऋषियों के यज्ञों के समान इंद्र को ही मिले, इसलिए इंद्र ने अपने अधिकार का प्रदर्शन किया। नमस्कार, मैं Abha Sharma Jawas. यदि आपको मेरा ये प्रयत्न सराहनीय लगा हो तो मुझे सब्सक्राइब करके प्रोत्साहित करें।